तो हेलो फ्रेंड, गुड आफ्टरनून। कैसे आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे, आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। लास्ट क्लास में हम जीके डिस्कस कर रहे थे और जीके में पॉलिटी मैंने ऑलरेडी पहले की पढ़ा रखी है, आपने पुरानी प्लेलिस्ट देखी होगी, उसी में कुछ क्लासेस नई आपकी ऐड हो रही है। जैसे कि हमने उपराष्ट्रपति पढ़ा, हमने प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद पढ़ लिया। आज उसी कड़ी में पॉलिटी का एक और टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। सेम ऑनलाइन वाइज से पढ़ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि चीज़ें इसकी पूरी होगी, मेन मेन सारी चीज़ें आपको करवाई जा रही है। तो आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, ये भी पॉलिटी का है। टॉपिक छोटा होगा बट काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। थोड़ा सा बोर्ड आपको चमक रहा होगा क्योंकि बहुत दिनों बाद कोटद्वार में धूप आई है और खिड़की से ये चमक रहा है। नेक्स्ट क्लास में इसका भी सॉल्यूशन ढूंढेंगे। तो टॉपिक का नाम लिखिए mahanyaywadi. अब आप समझ गए होंगे, भारत का mahanyaywadi, atorny genrel of india बोलते शायद इन्हें अंग्रेजी में, और अंग्रेजी में तो तुम्हें पता है मैं बहुत तेज हूँ। तो mahanyaywadi को पढ़ने की कोशिश करते हैं, क्या है क्या नहीं है mahanyaywadi के बारे में, इसी चीज को पढ़ेंगे। अब क्या है चीजें देखते हैं, बेसिक सी बात है। mahanyaywadi पहला, यह एक संवैधानिक पद है, यह एक संवैधानिक पद है। तो देखो ये ना आजकल जो कथन वाले क्वेश्चन आ रहे हैं ना, उन पे फोकस क्लास रहती है मेरी, क्योंकि कथन वाले क्वेश्चन बड़े टेक्निकल बन रहे हैं आजकल। क्योंकि आप देख पा रहे होंगे वहां पे चार ऑप्शंस दे रहा है, चार ऑप्शन आपको पता होने चाहिए, ऐसा एक फैक्ट पता नहीं चलेगा। अब ये संवैधानिक पद है तो संविधान में उल्लेखित है, तो मींस कौन से आर्टिकल में है, तो ये एक अनुच्छेद है और वो है अनुच्छेद 76 में ये मेंशन है। कौन? mahanyaywadi. अब mahanyaywadi कौन है? महा मतलब बड़ा और न्याय मतलब जस्टिस करना, है ना, वादी करने वाला। तो भाई mahanyaywadi है, जैसे हमारी और आपकी लड़ाई होती है, मेरा और आपका पंगा होता है तो वकील करेंगे, जो मेरा वकील होगा वो मुझे सपोर्ट करेगा, कहीं ना कहीं मुझे विन कराने की कोशिश करेगा। आपका वकील आपको सपोर्ट करेगा, आपके वकील के लिए आप कभी गलत ही नहीं हो सकते। अगर मैं गलत भी हूं ना, अब मैंने वकील किया हुआ है तो मेरा वकील तो मुझे ही सपोर्ट करेगा। मैं गलत हूं तो मेरी तारीफें करेगा कि नहीं इसने ऐसा नहीं किया, मेरे क्लाइंट अपने क्लाइंट को बचाएगा। मगर मुद्दा यह है कि भारत सरकार का ही किसी के साथ पंगा हो गया तो, भारत सरकार ने ही कोई गलत फैसला ले लिया तो, और उस पर किसी ने जनहित याचिका डाल दी तो, तो भारत सरकार का केस कौन लड़ेगा? इंडियन गवर्नमेंट का केस कौन लड़ेगा? तो सरकार का वकील होता है mahanyaywadi. mahanyaywadi बेसिकली एक वकील है, और ये केस किसका लड़ेगा? तो ये केस किसका लड़ेगा? सरकार का केस लड़ेगा। तो ध्यान रखना, इसके लिए एक सिंपल सा फैक्ट बोला जा सकता है, कौन है ये mahanyaywadi? तो सरल शब्दों में बोलेंगे तो भारत सरकार का वकील है, भारत सरकार का वकील है ये। अगर भारत सरकार पे ही किसी ने केस कर दिया कि सरकार ने गलत फैसला ले लिया या सरकार का ये कार्य गलत हो रहा है, तो सरकार की तरफ से केस कौन लड़ेगा? तो सरकार की तरफ से केस लड़ेगा यही जिसको बोलते हैं mahanyaywadi. तो सरल शब्दों में कहें तो mahanyaywadi भारत सरकार का एक वकील है।
अब जो ये भारत सरकार का वकील है mahanyaywadi, इस mahanyaywadi को हमने कहीं से लिया हुआ है। जैसे हम देखते हैं राष्ट्रपति का पद, प्रधानमंत्री का पद, हम ये चीजें देखते हैं ना, इमरजेंसीज हो गई, कई चीजें हो गई, हमने दूसरे देशों के संविधान से लिया है। दूसरे देशों के संविधान से लिया है का मतलब क्या है? मैंने इससे पहले भी एग्जाम्पल दिया है कि जैसे मैंने कोचिंग स्टार्ट कर रही है, कल से मेरी क्लासेस शुरू होगी ऑफलाइन क्लास में, और मैं बहुत बार बोल भी चुका हूँ इससे पहले कि कोई कोटद्वार से मेरी वीडियो देख रहा है और ऑफलाइन क्लास में मुझसे जुड़ना चाहता है तो एक बार आप ऑफलाइन क्लास आइए और ऑफलाइन क्लास का डेमो लीजिएगा, देन आफ्टर दैट आपको रियलाइज होगा कि हाँ कैसा कंटेनर कैसा डाटा है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। तो मैं अभी नई नई कोचिंग खोल रहा हूँ ऑफलाइन, तो मैं सीख रहा हूँ कि कोचिंग्स में क्या होता है, कहाँ बोर्ड सेटअप होगा, कहाँ कैमरा सेटअप करेंगे, कहाँ बेंचेस होंगी, कहाँ पोडियम होगा, क्या होगा। जैसे मैं यूट्यूब में नया नया आया तो मैंने दूसरे चैनल्स को देखा कि दूसरे चैनल्स कैसा पढ़ा रहे हैं, उनकी क्या कमियां हैं, क्या अच्छाई होगी, तो मैं अपने चीज़ में अच्छा करने की कोशिश करूंगा ना। हम दूसरों का घर देखते हैं बनाया हुआ कि दूसरे के घर में कौन सा पत्थर है, कौन से पर्दे है, कौन सी टीवी है, तो अपने घर में वही चीज़ें अच्छी करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे ही हमने अपने देश का कॉन्स्टिट्यूशन बाद में बनाया और हमसे पहले बहुत सारे देश कॉन्स्टिट्यूशन बना चुके थे, तो हमने उन देशों के कॉन्स्टिट्यूशन को ताका झांकी करी कि उन देशों के कॉन्स्टिट्यूशन में क्या-क्या चीज़ें अच्छी है और जो जो चीज़ें हमें अच्छी लगी वो वो चीज़ें हम अपने देश के कॉन्स्टिट्यूशन में खरीदना चाहें। तो ऐसे ही mahanyaywadi का पद भी हमने दूसरे देश के संविधान से खरीदा है। तो ध्यान रखना, यह पद कौन सा पद, mahanyaywadi वाली पोस्ट, यह पद हमने ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया, ब्रिटेन के संविधान से लिया है, या मैं शॉर्टकट में लिख देता हूं ब्रिटेन से लिया है। तो देखो ये कथन वाले क्वेश्चन बनेंगे कि mahanyaywadi अनुच्छेद छिहत्तर में है, यह भारत सरकार का वकील होता है, यह पद ब्रिटेन से लिया गया है, सारे सही है, इनमें से कोई सही नहीं है, गलत है, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे। तो किस देश से लिया हमने? ब्रिटेन से लिया है। परंतु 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 भारत और ब्रिटेन, भारत और ब्रिटेन के mahanyaywadi में अंतर, mahanyaywadi में अंतर। भारत सरकार का जो वकील है, ये वकील वाली पोस्ट ऐसी ही ब्रिटेन में भी होता है, ब्रिटेन में भी mahanyaywadi का पद है, उन्हीं से हमने खरीदा है। बट फिर भी ब्रिटेन के mahanyaywadi और इंडिया का जो Attorney-General है, इन दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंट है, भले हमने खरीदा है उनसे। जैसे कि मेरा घर बाद में बना और मेरे पड़ोसी का घर पहले बन गया था, तो मेरे पड़ोसी ने अपने घर में बहुत सुंदर सुंदर मस्त मस्त पर्दे लगा रखे, बहुत बेहतरीन तरीके के, उसके जो पर्दे हैं बहुत अच्छी शाइनिंग दे रहे हैं। तो मैं भी सेम पर्दे खरीदना चाह रहा हूँ और मैंने सेम पर्दे खरीदे, बट मैंने दूसरी दुकान से खरीद लिए, कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस हो गया उसमें। तो भारत में mahanyaywadi का पद हमने ब्रिटेन से तो लिया है, बट दोनों में बेसिक से डिफरेंट है, और जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट डालेंगे और एग्जाम में पूछ लिया जाए तो बहुत सारे बच्चे से गलत करने के चांस रहेंगे। क्या डिफरेंट हो? बेसिक से डिफरेंट है। ब्रिटेन में क्या डिफरेंट है? ब्रिटेन में, ब्रिटेन में mahanyaywadi, ब्रिटेन में mahanyaywadi मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, होता है, जबकि भारत का mahanyaywadi, भारत का mahanyaywadi मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता है, मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता है। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि एग्जाम में हमको एक नंबर देगा। लास्ट क्लास में मैंने आपको मंत्रिमंडल लिखना भी सिखा दिया था। लास्ट क्लास में मैंने आपको मंत्रिमंडल लिखना भी सिखा दिया था कि मंत्रिमंडल शुद्धवर्तनी में लिखते कैसे हैं, मंत्रिमंडल शुद्धवर्तनी में लिखते कैसे हैं। अगर आपने हिंदी के क्लासेस नहीं देखी मेरी तो हिंदी की प्लेलिस्ट देख लीजिएगा। हिंदी का जो बेसिक सा इंफॉर्मेशन था ब्रैकेट ए क्लास वन का, वो मैंने कंप्लीट करा दिया है आयोग के सिलेबस के अनुसार। अब हम ग्रामर में पहुंच गए हैं और अब आपको हिंदी में वर्णमाला की क्लास भी देखने के लिए मिल रही होगी। तो मैं क्या कह रहा हूं, ब्रिटेन में जो mahanyaywadi होता है ना, ये मंत्रिमंडल का ही मेंबर होता है, मंत्रिमंडल में से एक ही mahanyaywadi होता है, उनमें से एक। मगर हमारे यहाँ मंत्रिमंडल का मेंबर mahanyaywadi नहीं होता, तो डिफरेंट है। समझ में आई बात? जबकि ब्रिटेन में जो mahanyaywadi होगा वो मंत्रिमंडल का मेंबर होगा। क्या भारत में होता है? नहीं। कथन वाला क्वेश्चन बनेगा और बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा, अब बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होगा, जबकि ये बेसिक सी बातें तो लोगों को पता होगी, बट ये वाली बात थोड़ा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो भारत और ब्रिटेन के mahanyaywadi में जो भी डिफरेंट था वो मैंने आपको बता दिया है और उम्मीद करता हूं अब आपको समझ में भी आ गया होगा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम डाइंग, हाँ, बताएंगे आपको तो इसकी नियुक्ति, तो इसकी नियुक्ति कौन करेगा यार? आप सबको पता है, सलाह देने का काम है। तो इसकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति महोदय। राष्ट्रपति महोदय जी mahanyaywadi की नियुक्ति करते हैं। बट यहां पे लिख लेना विथ परामर्श, परामर्श को अंग्रेजी में क्या बोलते होंगे? एडवाइस, अपने हिसाब से लिख लेना पीएम के, है ना, शॉर्टकट में लिख दिया, आप इसे समझ जाएंगे। प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति mahanyaywadi की नियुक्ति करते हैं, है ना, ये बात ध्यान में रखना। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर क्वेश्चन आ जाएगा कार्यकाल, mahanyaywadi का कार्यकाल क्या होता है, तो mahanyaywadi का कार्यकाल निर्धारित नहीं किया गया है, निर्धारित नहीं है। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल पद है ये तो इसका कार्यकाल निर्धारित नहीं है, और ये mahanyaywadi राष्ट्रपति के, mahanyaywadi राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करता है, प्रसाद पर्यंत कार्य करता है। ये फैक्ट आप याद रख लीजिएगा, मैं सच में बता रहा हूं आपको दोस्तों, ये आजकल एग्जाम की डिमांड है, ट्रेंडिंग में है ये चीज, कथन वाले क्वेश्चन। अभी तक हम इतना याद कर लेते थे भारत का mahanyaywadi कौन से आर्टिकल में आता है, दैट्स इट, आगे बढ़ जाते थे। अब नहीं है ये बातें, अब आपको उसके बारे में फैक्ट पता होने चाहिए कि भाई क्या क्या चीजें होती है। कब भारत के mahanyaywadi का कार्यकाल होता है पांच साल दस साल? नहीं, भारत का mahanyaywadi तब तक अपने पद पर बना रहेगा जब तक राष्ट्रपति चाहेंगे। तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत का मतलब है कि राष्ट्रपति के मर्जी के अनुसार वो काम करता रहेगा, अपने पद पर तब तक बना रहेगा। और कहीं ना कहीं राष्ट्रपति भी बंधा होता है प्रधानमंत्री के कहने पे, क्योंकि प्रधानमंत्री के कहने पर ही राष्ट्रपति उसकी नियुक्ति करता है। और प्रधानमंत्री दूसरे को वो बनाने का एडवाइस दे देगा तो फिर बात बन जाएगी, चेंज हो जाना पड़ेगा। कोई फैक्ट नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है, कोई टाइम नहीं है, कोई टेन्योर नहीं है। और यहां तक तो भारत का जो पहले mahanyaywadi थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता देता हूं, भारत के पहले mahanyaywadi, भारत के पहले महान्या महा भारत के जो पहले mahanyaywadi है उनका नाम है सीतलवाड़ जी। सीतलवाड़ जी mahanyaywadi कौन है? सीतलवाड़ जी। और लगभग इन्होंने तो 11 वर्ष तक mahanyaywadi के पद पर बैठे रहे, क्योंकि क्योंकि भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। और जवाहरलाल नेहरू ने राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति को परामर्श दिया होगा कि सीतलवाड़ जी को mahanyaywadi बना दो। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू दो बार लगातार पीएम रहे, तो उन्होंने चेंज करने के लिए बोला ही नहीं होगा, तो राष्ट्रपति ने चेंज भी नहीं किया, तो कंटिन्यूअसली 11 साल तक रह गए। क्योंकि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करते हैं और राष्ट्रपति चाहेंगे तो इनको चेंज कर देंगे और नहीं चाहेंगे तो नहीं करेंगे चेंज। क्लियर सी बात है, ध्यान रखिएगा। अगला आ, कोशिश करते हैं समझने की, वो है योग्यता। योग्यता में तो कुछ भी चीज आपको याद करने की जरूरत नहीं है, परंतु बेसिक सी बातें कुछ याद कर लेते हैं। पहली योग्यता, भारत का नागरिक हो, तो ये तो किसी को भी याद करने की जरूरत नहीं होती भाई, है ना, इतना तो हम लॉजिक खुद ही लगा सकते हैं। भारत का नागरिक तो होना चाहिए क्योंकि संवैधानिक पद है। अगला, हाई कोर्ट में पांच वर्ष तक कार्य किया होगा, हाई कोर्ट में पांच वर्ष तक कार्य किया हो। एज ए वकील हाई कोर्ट में पांच वर्ष तक उन्होंने क्या काम किया होगा, या सॉरी क्या सॉरी एज ए न्यायाधीश, वकील बोल रहा हूं मैं, हाई कोर्ट में पांच वर्ष तक कार्य किया होगा एज ए जज, न्यायाधीश।
ये ध्यान रखना। मगर ये जो पाँच वर्ष होने चाहिए, ये पाँच वर्ष कैसे होने चाहिए? अलग अलग हाई कोर्ट में, कि किसी एक हाई कोर्ट में एक वर्ष काम किया, दूसरे हाई कोर्ट में तीन वर्ष काम किया, और किसी तीसरे हाई कोर्ट में भी एक वर्ष काम किया। तो लगभग कितना हो गया उनका? लगभग कितना हो गया उनका? एक साल, तीन साल, चार साल और एक साल, पाँच साल। तो तब यह एलिजिबल है mahanyaywadi बनने का। या इसका दूसरा तरीका है, या या किसी हाई कोर्ट में, या किसी हाई कोर्ट में दस वर्ष तक, दस वर्ष तक न्यायाधीश रहे हों, न्यायाधीश रहे हों, तो ये चल जाएगा ओनली ओनली एक हाई कोर्ट में भी। या तो तुम एक ही हाई कोर्ट में लगातार दस साल तक क्या रहे हो, जज रहे हो, सिंगल हाई कोर्ट में, जैसे उत्तराखंड हाई कोर्ट नैनीताल है, तो उत्तराखंड हाई कोर्ट में तुमने लगातार दस साल तक काम किया होगा तो भी आप mahanyaywadi बनने के लिए काबिल हो। या फिर तुमने पांच साल तक जज का काम किया होगा मगर आपने अलग-अलग कोर्ट में काम किया है तो बात बन जाएगी। एक ही कोर्ट में तुम पांच साल तक काम करोगे तो नहीं, अलग-अलग कोर्टों में तुमने एक्सपीरियंस लिया होगा, अलग-अलग हाई कोर्ट में तुमने एज ए जज का एक्सपीरियंस लिया होगा, किसी कोर्ट में दो साल का, किसी कोर्ट में तीन साल का, तो भी पॉसिबिलिटी है आप mahanyaywadi बन सकते हैं। परंतु अगर तुम सिर्फ एक ही हाई कोर्ट में काम किया है तो फिर आपको दस साल तक एक ही हाई कोर्ट में काम करना पड़ेगा, तो फिर आप एलिजिबल हो जाओगे राष्ट्र सॉरी mahanyaywadi बनने के। और दूसरा यही है कि राष्ट्रपति की नजर में कानून का जानकार हो। और तीसरा लॉजिक क्या है कि राष्ट्रपति आपको नियुक्त करेगा, राष्ट्रपति जी आपको नियुक्त करेंगे तो राष्ट्रपति की नजर में कानून का जानकार हो। तो अगर आपको mahanyaywadi बनना है तो आप भारत के नागरिक हैं, तो दोस्त आप भी बन सकते हैं। अगर आपने किन्हीं हाई कोर्टों में पांच वर्ष तक काम किया है एज ए जज के रूप में, परंतु अलग-अलग हाई कोर्ट होने चाहिए। तुमने उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट में भी काम किया, उत्तराखंड के हाई कोर्ट में भी काम किया है, तेलंगाना के हाई कोर्ट में भी काम किया है, और टोटल मिला के कहीं आपने छह महीना किया, कहीं आपने एक साल किया, कहीं आपने तीन साल किया, और टोटल पांच साल हो गए, तो आप mahanyaywadi बन सकते हैं। अगर आपने ओनली एक ही हाई कोर्ट में अपनी सेवाएं दी है तो कंटिन्यूअसली लगातार दस साल तक अगर आपने काम किया होगा एक ही हाई कोर्ट में, तो भी आप mahanyaywadi बन सकते हैं, क्योंकि आपने दस साल का एक्सपीरियंस एक ही हाई कोर्ट में ले लिया, तो भी पॉसिबिलिटी है आप एलिजिबल हो गए हैं। या राष्ट्रपति की नजर में आप कानून के जानकार हो, मतलब एट द एंड राष्ट्रपति के पास पावर है, आपको बनाएगा जज या नहीं बनाएगा, क्योंकि राष्ट्रपति को भी लगना चाहिए कि भाई ये कानून का नॉलेज रखता है या नहीं रखता है। और वैसे तो जो जज होगा वो कानून का नॉलेज तो रखेगा ही रखेगा भाई, तो कोई बेसिक सी बात है ये, तो फिर भी याद होना चाहिए राष्ट्रपति की नजर में कानून का जानकार हूं। अगला क्या है, राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित विषय पर सरकार को विधिक सलाह देता है। ये पॉइंट तो आपका सिंपल सा फैक्ट है, ठीक है। बाकी क्या काम करेगा ये दोस्त, अगर मैं इसकी कार्यशैली की बात करूं तो मैंने बताया ना, ये सरकार का क्या होता है, वकील होता है, तो सरकार के केस तो लड़ेगा ये, सरकार का वकील होता है तो सरकार का केस नहीं लड़ेगा ये। दूसरी बात, राष्ट्रपति जी को अगर कानूनी सलाह चाहिए तो राष्ट्रपति जी को तो कानून का नॉलेज नहीं है ना, राष्ट्रपति जी तो कहीं ना कहीं एक नेता है, तो उनको राष्ट्रपति बना दिया, और नेता इतना नॉलेज रखता है नहीं, तो राष्ट्रपति को कानूनी सलाह देना है। और सबसे बड़ा कानूनी व्यक्ति कौन है? सरकार का, यही तो है, सरकार का वकील यही है, तो सबसे बड़ा तो होगा ये। तो राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को कानूनी सलाह की अगर जरूरत होगी, कानूनी सलाह की, तो राष्ट्रपति को कानूनी सलाह देता है, ठीक है। परंतु जो भी ये एडवाइस देगा राष्ट्रपति को, जरूरी नहीं है राष्ट्रपति उसको माने माने, ठीक है, बाध्यकारी नहीं है, बाध्य बाध्यकारी नहीं है। ये पॉइंट आप ध्यान में रखना। कल परसों मैंने आपको प्रधानमंत्री पढ़ाया था, प्रधानमंत्री या सरकार जो भी एडवाइस राष्ट्रपति को देती है, कहीं ना कहीं राष्ट्रपति उसको मानने के लिए बाध्यकारी है। मैंने आपको पढ़ाया था प्रीवियस क्लास देखो। उसके बाद हमने ये देखा था कि राष्ट्रपति एक बार मना कर सकता है, मगर राष्ट्रपति बार बार मना नहीं कर सकता। मगर ये जो भी राष्ट्रपति को सलाह देगा कौन? mahanyaywadi. mahanyaywadi अगर राष्ट्रपति को सलाह दे रहा है तो राष्ट्रपति जरूरी नहीं माने माने उसको, राष्ट्र करे, राष्ट्रपति बाध्यकारी नहीं है। राष्ट्रपति इसके एडवाइस को लात भी मार सकता है कि भाई तू क्या बोल रहा है, मैं नहीं सुन रहा हूं तेरी। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रख सकते हैं, क्या चीज़ है इसके बारे में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला फैक्ट क्या है इसके बारे में, अगला फैक्ट क्या है इसके बारे में, देश के, देश के किसी भी हाई कोर्ट में, देश के किसी भी हाई कोर्ट में, देश के किसी भी हाई कोर्ट में केस लड़ सकता है। देश का कोई भी हाई कोर्ट होगा उसमें यह सुनवाई कर सकता है, देश के किसी भी हाई कोर्ट में सुनवाई कर सकता है, सुनवाई कर सकता है, देश के किसी भी हाई कोर्ट में सुनवाई कर सकता है। कौन? ये mahanyaywadi. अगली बात, ये संसद के किसी भी सदन में भाग ले सकता है, संसद के किसी भी सदन में, मतलब संसद के दो सदन होते हैं हमारे, लोकसभा राज्यसभा, तो संसद के किसी भी सदन में भाग ले सकता है, लोकसभा और राज्यसभा में भाग ले सकता है, पर ध्यान रखना, परंतु मतदान नहीं कर सकता। ये वाला फैक्ट भी आपको याद रखना है, परंतु मतदान नहीं कर सकता है, परंतु मतदान नहीं कर सकता है। तो ये mahanyaywadi के बारे में कुछ बेसिक से फैक्ट थे जो आपको याद हो चुके होंगे कि क्या-क्या आपको याद करना है। ये राष्ट्रपति सरकार का वकील होता है, राष्ट्रपति को कानूनी एडवाइस कौन देगा? mahanyaywadi देगा। परंतु जरूरी नहीं है कि राष्ट्रपति इसकी एडवाइस को माने ही माने। राष्ट्रपति का मन करेगा तो ठीक है, राष्ट्रपति को लगेगा कि इसकी एडवाइस मेरे काम की नहीं है तो राष्ट्रपति इसके एडवाइस को नहीं मानेगा। आफ्टर दैट यह देश के किसी भी हाईकोर्ट में सुनवाई कर सकता है, तो आप इस वाले कथन को भी क्या बोलोगे, हाँ इसका मन करेगा तो ये उत्तराखंड के हाईकोर्ट में भी अपना सुनवाई कर सकता है, यूपी के हाईकोर्ट में भी सुनवाई कर सकता है, क्योंकि देश का वकील जो है यार, देश का वकील है, सरकार का वकील है, तो कहीं भी जा सकता है। अगली बात, यह संसद के किसी भी सदन में भाग ले सकता है, लोकसभा और राज्यसभा, कोई भी सदन चल रहा है और इसका टाइम पास नहीं हो रहा है तो ये उन दोनों सदनों में जा सकता है और उनकी कार्यवाही में भाग ले सकता है कि ये लोग बोल क्या रहे हैं। परंतु कहीं पर लोकसभा राज्यसभा में वोट देने की बात आएगी तो ये वोट नहीं दे सकता। ये पॉइंट आप ध्यान में रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में है, परंतु ये मतदान नहीं कर सकता है। तो आज की क्लास में हमने क्या पढ़ा, mahanyaywadi के बारे में हमने एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़े, mahanyaywadi को समझा। तो आपकी समझ में क्या आया, mahanyaywadi एक वकील है और एक किसका वकील है, भारत सरकार का वकील है। अगर सिंपल शब्दों में कहें तो भारत सरकार को अगर केस लड़ना होगा तो कौन लड़ेगा यार, भारत सरकार का वकील तो ये है। यह एक संवैधानिक पद है। तो सर संवैधानिक पद है तो कौन से आर्टिकल में है, सुन लीजिएगा जो चीज हमने पढ़ी आर्टिकल नंबर 76 में है। फिर हमने ये पद कहां से खरीदा है, ये पद हमने ब्रिटेन से खरीदा था। बट ब्रिटेन और भारत के mahanyaywadi में एक डिफरेंट है कि ब्रिटेन का जो mahanyaywadi है ये मंत्रिमंडल का ही सदस्य होता है, जबकि भारत का mahanyaywadi मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता है। आफ्टर दैट हमने पढ़ा है कि ये mahanyaywadi बनने के लिए आपको अलग-अलग हाईकोर्ट में टोटल 5 साल तक का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अदरवाइज आपको एक ही हाईकोर्ट में काम किया है तो कम से कम 10 साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, तभी आप क्या बन सकते हैं, mahanyaywadi बन सकते हैं। mahanyaywadi की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, बट किसके परामर्श से करते हैं, प्रधानमंत्री के परामर्श से करते हैं। अभी पढ़ाया था, क्विक रिवीजन करा रहा हूं उसका, सुनो इस बात को, कॉपी बंद कर दो, हो गया। आपको याद हुआ है कि नहीं हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद हमने, अ, इसके बारे में क्या पढ़ा था, ये देश के किसी भी हाईकोर्ट में भाग ले सकता है, कार्यवाही कर सकता है, सुनवाई कर सकता है, लोकसभा राज्यसभा में भी भाग ले सकता है, मगर ये वोट नहीं दे सकता उधर। ये बेसिक सी बात है, इसके बारे में हमें पता चली है। आज एक क्वेश्चन है आपके लिए, क्या mahanyaywadi, क्या लास्ट क्वेश्चन है, कंप्लीट हो गया है, कथन वाला क्वेश्चन आएगा तो फंस जाओगे, अगर आप नहीं फंसोगे तो मुझे आंसर देना लिखते लिखते, क्या आपको पता था ये पॉइंट, मुझे बता देना। क्या mahanyaywadi प्राइवेट केस लड़ सकता है, प्राइवेट केस या प्राइवेट सुनवाई कर सकता है, बताओ।
अगर ऐसा कथन वाला क्वेश्चन आ गया तो आप इसका आंसर क्या करोगे? अभी आपने क्या बोला, जो mahanyaywadi है, ये mahanyaywadi है, आपने बोला सर जी ये भारत सरकार का वकील है। ठीक है जी, मैं तो ये बात समझ गया हूं कि भारत सरकार का वकील है। और अगर आप ये बात समझ गए हो तो आप मुझे कमेंट करके बताओ या मुझे बताओ क्या ये प्राइवेट केस लड़ सकता है। तो आपके दिमाग में जो पहला थॉट आ रहा होगा, मुझे पता है आप ये सोच रहे होंगे कि ये प्राइवेट केस नहीं लड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि ये भारत सरकार का वकील है, भारत सरकार के केस लड़ेगा तो ये प्राइवेट केस नहीं लड़ेगा। नॉर्मल सी बात है, आप यही सोच रहे हो। आप क्या सोच रहे हो भाई? आप यही सोच रहे हो कि ये प्राइवेट केस नहीं लड़ सकता, तो आप बिल्कुल गलत है। क्या भारत का mahanyaywadi प्राइवेट केस लड़ सकता है? यस, बड़े बड़े शब्दों में लिख दूंगा और इसको इंपॉर्टेंट करके नोट कर लेना, क्योंकि हर कोई आपके जैसे ही सोचेगा कि ये प्राइवेट केस नहीं लड़ सकता क्योंकि भारत का वकील है। बट इसमें एक कंडीशन है, अगर मैं इसे एज ए वकील हायर करना चाहता हूं अर्जुन सिंह रावत, तो मेरे पास अगर इतना पैसा होगा तो ये मेरा केस लड़ सकता है। बट एक पॉइंट है, बट एक पॉइंट है, ये भारत सरकार का वकील है ना, तो ये कभी भी सरकार के खिलाफ कुछ नहीं बोलेगा, सरकार के खिलाफ नहीं बोलेगा, सरकार के खिलाफ नहीं बोलेगा। बस इसके लिए एक कंडीशन है कि ये अपना केस लड़ते समय कभी भी सरकार के खिलाफ नहीं बोल सकता। बट क्वेश्चन आएगा, क्या भारत के mahanyaywadi प्राइवेट केस लड़ सकता है या प्राइवेट सुनवाई कर सकता है? तो आप क्या बोलोगे इसका आंसर? यस। परंतु यार ये भारत सरकार का वकील है, कोई मेरा वकील है तो मेरा वकील मेरे खिलाफ बोल सकता है? तुम्हारा वकील तुम्हारे खिलाफ बोल सकता है? नहीं। तो सरकार का वकील सरकार के खिलाफ बोल सकता है? नहीं। तो ध्यान रखना, क्या समझ में आया तुम्हारा? उम्मीद करता हूं यह फैक्ट आपकी समझ में आया होगा। एंड आज की क्लास या आज का जीके का जो फैक्ट था हमारे पास mahanyaywadi, mahanyaywadi के ए टू जेड सारे फैक्ट मैंने बता दिए हैं, तो आप कमेंट करके बता देना वर्तमान में कोई ना कोई तो भारत का mahanyaywadi होगा। और गूगल तो सबके पास है, क्योंकि आप में से 50% जनता को तो याद भी नहीं होगा। तो वर्तमान में भारत का mahanyaywadi कौन है ये आप कमेंट करके बता देना। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, कोई ना कोई तो वर्तमान में भी होगा ना। और जो देश के पहले थे सीतलवाड़ जी, वो तो मैंने आपको पढ़ा दिए, मगर एट प्रेजेंट में भारत का mahanyaywadi कौन है ये आपने कमेंट करके बताना है, ठीक है। याद करना, नोट करना और मुझे कमेंट करके भी बता देना कि भारत के mahanyaywadi कौन है। तो आज की क्लास को यहीं पे फिनिश करते हुए, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास थी और बहुत छोटे से और बहुत सरल शब्दों में मैंने भारत का mahanyaywadi आपको समझाया है। उम्मीद करता हूं आपकी समझ में आया होगा एंड आपकी समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी होता है व्हाटएवर वो सारा कुछ कर दीजिएगा, और आपके फ्रेंड्स वगैरह होंगे जो तैयारी कर रहे होंगे तो उन तक भी इस चैनल को पहुंचाइएगा। धन्यवाद।